कि अपना टॉपिक जो हमने पिछली क्लासे में डिसकस किया है वो टॉपिक है रिफॉर्म सिन एग्रिकल्टर सेक्टर यानि कि गवर्मेंट ने कौन-कौन से सेक्टर में उनको दूर किया दा सके और अग्रिकल्टर सेक्टर की प्रोड़क्टिविटी को बढ़ाया जाए इस सीरीज में हमने दो टैप ऑफ रिफॉर्म्स पहले पढ़ ली हैं जिसमें टेक्निकल रिफॉर्म है और लेंड रिफॉर्म है आज हम इसका थार्ड एंड ला आए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं पहला पॉइंट है एक्स्पैंशन ओफ इरिगेशन फैसिलिटी इरिगेशन फैसिलिटी का क्या मतलब होता है इरिगेशन फैसिलिटी बेसिकली जो वोटर रिसोर्स के जरुद होती है एग्रिकल्टर प्रोड़क्शन के लिए वो प्रोवाइड करवाने को irrigation facility से हम समझ सकते हैं हमने problems of agriculture sector में पढ़ा था कि एक समस्या low productivity की या एक reason low productivity के पीछे ये था कि इंडिया में irrigation facilities की कमी है इंडिया totally dependent थी rainfall के उपर rainfall क्योंकि आपको पता एक uncertain phenomena है तो इसलिए agriculture production भी uncertain थे तो इस चीज को दूर करने के लिए एक बहुत important कदम जो government ने उठाया था वो ये था कि irrigation facilities को provide करने की कोशिश की गई थी expand की गई थी facilities को अगर हम बात करें जब first five year plan आया in 1951 उस दोरान तक केवल 17% irrigation facilities available थी all over the इंडिया लेकिन अगर हम आज के बात करें तो यह expand होके 45% तक जा चुकी है यह दिखाता कि government ने जो कदम उठाया वो काफी हद तक काम्याब रहा है basically यह artificial water sources को create किया जाता है ताकि जो जमीने हैं वहां तक पानी पहुच सके और agricultural production अच्छे से हो सके यह था हमारा पहला point आई आप देखते हैं second point क्या है provision of credit देखे reforms क्यों लेके आए हैं reforms लेके आए हैं कि जो पहले की समस्या थी उनको दूर किया जाए तो हमने problems of agriculture sector में यह समस्या यह पड़ी थी कि sources of finance की कमी थी यानि कि farmers की poor थे हमारे country की उनके पास finance की कमी थी और जो finance arrange कर भी रहते वो non-institutional sources से arrange कर रहते थे जो कि basically उनका exploitation करता था sources of finance की समस्या को दूर करने के लिए government ने जो है finance opportunities provide कर वाई institutional sectors को arrange किया गया institutional sectors को तयार किया गया ताकि जो farmers हमको finance की need पूरी हो सकते और finance बे कैसे source से मिले जो कि reliable source है इसके अंडर government ने 1982 में नबाट that is national bank for agriculture and rural development इसे established किया था basically इसके लावा छोटे छोटे और भहुत सी organizations established की गई थी जैसे कि आर आर बी रीजिनल रूगल बैंक और commercial बैंक तो प्रोवाइड करवाते ही यह लोग basically 72% of the total institutional finances provided by the commercial banks नबाड इसमें बहुत इंपोर्टेंट इसलिए है कि नबाड इस दे एपक्स इंस्टिशन रूरल development और agricultural source agriculture sector को finance प्रोवाइड करवाने के जो अपेक्स बोडी है मतलब कि जितने भी बोडिस काम कर दिया finance प्रोवाइड कराने के लिए उन सबके हैड नबाड है जैसे कि अगर हम commercial banks की बात करें तो उनका हैड कोन है central bank सो गवर्मेंट ने बहुत से ऐसे organizations established की जिनका काम यह था कि किसानों तक loan प्रोवाइड करवाए जाए उनको finance प्रोवाइड करवाए जाए और वो भी एक reliable source से प्रोवाइड करवाए जाए तो यह है हमारे तीसरा रिफोर्म क्या आया था जनरल रिफोर्म में आईए देखते हैं regulated market and cooperative marketing societies इसी point में दो पॉइंट छुपे हुए regulated market and cooperative marketing societies regulated market का मतलब पहले समझते हैं क्या होता है regulated market का मतलब होता है जब market पे government का यहां रेगुलेटिड इसाब से चेंज कर सके सो बेसिक्लिंट मार्किट का मतलब होता है कि Ma कंतोर कि गवर्मेंट अपने हिसाब से चेंज कर सकती है तो एक अडम गवर्मेंट नहीं यह उठाये कि रेगूलेटेड मार्केट स्वॉम की गई मतलब कि अगरिकल्चर से लेटिड ऐसी मार्केट तयार की गई जिसमें गवर्मेंट जो है वह अब्सर्व कर रही तो अगर मार्किट फोर्चेस इस तरीके से बिहेव करें जो फार्मर्स के कंड्यूसिव नहीं है तो गवर्मेंट उसमें चेंज कर सकती है जैसे कि जो इन्पुट्स है अगर मान लीजेए ज्यादा है भी प्राइस पे इंपुट् तो यह तो है रेगुलेटिड मार्केटिव मार्केटि दॉसाइटी तो एक समस्से हमने यह पडी थी कि अन और्गनाइजड मार्केटिंग सोसाइटिप पहले यानि कि वह एक organized form नहीं था तो उसमें exploitation होता था farmers का अब क्योंकि cooperative marketing societies create की cooperative का मतलब हम पहले पढ़ चुके हैं कि काम जो है collective way में किया जाए जो marketing हो रही है marketing का मतलब purchase of input and sale of final product उसको collectively purchase किया जाए collectively sale किया जाए ताकि जो bargaining power है bargaining power का मतलब होता है कि price को अपने हिसाब से change करवाने की power वो जाधा हो सके जब bulk में समान खरीदा और बेचा जाता है तो prices को अपने हिसाब से change करवा सकते तो यह दो कदम उठाए था basic objective इन दो कदम का यह था कि exploitation खतम कर दिया जाए farmers का last point general reforms में क्या है आईए देखते है last point है price support policy basically पॉइंट के अंदर government यह कोशिश कर रही थी कि जो फार्मर से उनको एक minimum support price provide करवाय जाए जिसे हम MSP के नाम से जानते हैं देखें कि आप तो पता है कि agriculture production जो है वो uncertain है उसकी कोई shorty नहीं है तो कई बार यह होता है कि farmers अपने product को sell नहीं कर पाते मार्केट में तो गवर्मेंट उनको एक assurity provide करवाते एक security देती है कि अगर उनकी जब उपज है जो अग्रिकल्चर production है वो नहीं भिका तो government उसको एक minimum price में कम से कम खरीद लेगी एक minimum price जो है वो तैय कर दिया जाता है वो बेसिकली इस चार points हमने पड़े है land reforms में सो हमने इसके साथी reform का पूरा topic complete कर दिया है अब इस point को खतम करने से पहले मैं एक topic और discuss कर दूँ वो topic है what were the objectives behind the implementation of this reforms कि reforms government लेके आई इसके पीछे main मकसद क्या था सरकार का यह question आप से अगर पूछ ले तो बेसिकली जो हमने problems पड़ी थी और problems को ही दूर करने के लिए reforms आई थे तो आप एक एक करके उन प्रॉलम्स का नाम दे सकते हैं जैसे कि productivity productivity पहले कम थी तो productivity को बढ़ाने के लिए reforms लेके आई दूसरी चीज़ क्या कर सकते हैं हम दूसरी चीज़ हो सकते हैं जो exploitive nature था पहले exploitation बहुत जादा होता था जो अग्री कल्चर एक्रिटीटिस में इंवोल्ड थे फार्मर्स उनका तो उस exploitation को खतम करने के लिए यह reforms आई अनीक्वल distribution था पहले तो उसे equitable distribution करने के लिए reforms आए तो बैसिकली जितने भी माक्स का question आएगा अपने हुसाब से इस पो कर सकते हैं जो भी problems थी वह एक एक point करके आप लिख देंगे कि इन समस्याओं को दूर करने के लिए reforms आए थे इसी के साथ हमारा यह reform का topic बिल्कुल complete होता है इस chapter में हमें अब green revolution के बारे में पढ़ना है कि basically green revolution का क्या मतलब है कैसे कैसे इसके शुरुआत हुई इसकी achievements क्या है उसके failures क्या है यह हम discuss करेंगे अपने next class में तो तब तक के लिए stay safe and stay healthy and thanks for watching this video